तो चलिए अब हम क्वेश्चन फोर्टीन को देखते हैं। अबिहु ए बराबर इतना के लिए ए और बी ऐसी संख्याएँ ज्ञात कीजिए ताकि A square plus A A plus B I बराबर जीरो हो। ठीक है, ए बी का मान निकालना है, ए का मान दिया है और इस कंडीशन से ए और बी का मान बताना है। बहुत ईजी है, आइए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। ठीक है, आपको इस क्वेश्चन में बहुत मतलब ज़्यादा कुछ करना नहीं है, ठीक है ना। थोड़ा सा हम पेन को चेंज कर लेते हैं। चलो यहाँ पर सॉल्यूशन या हिंदी में हल लिख सकते हो। हमें जो दिया है उसे लिखेंगे। क्या दिया है? दिया है ए का मान, दिया है ए बराबर तीन दो एक एक, ठीक है। और ए और बी का मान बताना है और यहाँ देख रहे हैं कि इतना बराबर जीरो दिया है, तो हमें ए स्क्वायर के मान की ज़रूरत है। तो हम क्या करते हैं, ए स्क्वायर का मान निकाल लेते हैं। ए स्क्वायर बराबर ए इंटू ए, ए का मान क्या है? ए का मान है तीन दो एक एक और अगेन ए का मान तीन दो एक एक। इसे हल करो तो ए स्क्वायर बराबर तितरी का नौ, दो को और एक से करेंगे तो दो हो जाएगा, फिर तीन को दो से करेंगे छः और दो को एक से करेंगे दो, फिर इसको करेंगे एक को तीन से तीन, एक को और एक से करेंगे एक, एक को दो से करेंगे दो, एक और एक से करेंगे एक। यहाँ से देखो नौ दो ग्यारह, छः दो आठ, तीन एक चार, दो एक तीन। ये देखो ए स्क्वायर का मान इतना आ गया, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। अब हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर का मान को इसमें रखेंगे, ठीक है। तो A square plus A A plus B I बराबर जीरो। तो यहाँ से ए स्क्वायर का मान रखो ग्यारह आठ चार तीन प्लस ए, ए का मान तीन दो एक एक प्लस बी आई का मान एक जीरो जीरो एक बराबर में जीरो, ठीक है। अब देखो अब क्या करते हैं, इसको रखते हैं ग्यारह आठ चार तीन प्लस यहाँ से देखो तीन को ए से करेंगे तीन ए, ए को दो से करेंगे टू ए, यहाँ से ए और ए भी ए, इसको बी से करेंगे तो बी जीरो जीरो बी बराबर में जीरो हो गया। अब सबको क्या करेंगे, जोड़ देंगे।
जोड़ेंगे तो क्या होगा, ग्यारह तीन ए और बी जोड़ेंगे, ग्यारह प्लस तीन ए प्लस बी हो गया, आठ और टू ए, आठ ए प्लस टू ए और ये जीरो जोड़ने की जरूरत है नहीं। ये देखो चार ए प्लस जीरो, चार प्लस ए, तीन ए प्लस बी बराबर जीरो, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से ए और बी का मान निकालना है तो एक दूसरे से कंपेयर कर देंगे, जीरो के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करते हैं, यहाँ से ध्यान दो कि एक बार इतना बराबर जीरो करते हैं तो ए का मान निकल कर जाएगा और ए का मान इसमें रखेंगे तो फिर हमारा बी का मान निकल जाएगा, या इसके बराबर जीरो कर दो उससे भी हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, लिखेंगे संगत अवयवों को, संगत अवयवों को बराबर करने पर, बराबर करने पर, इसका मतलब समझ रहे हो, जीरो जीरो का मतलब आप इस जीरो जीरो के बदले आप ऐसा भी लिख सकते हो जीरो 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 जीरो, क्योंकि ये जो मैट्रिक्स में दिया है और इसको भी हमने मैट्रिक्स में कर लिया, इस जीरो के बदले हम सबको जीरो जीरो कर दिए। क्यों? क्योंकि हमें ए बी का मान निकालना है तो कंपेयर करना है, संगत संगत अवयव को बराबर करेंगे, इसके बराबर ए, इसके बराबर ए, इसके बराबर ए, इसके बराबर ए, जीरो के बराबर करना है। ऐसे भी जीरो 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 का मैट्रिक्स जीरो ही होता है, ठीक है। तो बराबर करो, पहले इसको करते हैं, फोर ए प्लस जीरो, तो क्या हो जाएगा, ए का मान यहाँ से हो जाएगा माइनस फोर, ए का मान आ गया माइनस फोर, ठीक है। अब इस ए को माइनस को क्या करते हैं, इसमें रख देंगे, ठीक है। आ जाओ, तो eleven plus three A plus B बराबर जीरो में ए का मान देने पर, ए का मान देने पर, ऐसा आप समीकरण फर्स्ट और इसको सेकंड मान के बना सकते हो, नहीं तो ऐसे ही बनाओगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से ग्यारह प्लस तीन ए का मान माइनस चार प्लस बी बराबर जीरो, यहाँ से हो जाएगा ग्यारह माइनस बारह प्लस बी बराबर जीरो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा माइनस एक प्लस बी बराबर जीरो, तो बी बराबर हो जाएगा एक, बी बराबर कितना हो गया एक। तो अब देखो लिखेंगे अतः, अतः ए का मान माइनस चार तथा बी का मान एक, आंसर हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है किसी को, सबको समझ में आया। यदि आप चाहते हैं ए और बी का मान इसमें रख दें, चलो रख देते हैं, ठीक है। लिखेंगे क्या दिया था, A square plus A square plus A A plus B I था शायद मेरे ख्याल से, बी आई था। तो ए का मान तो ए स्क्वायर ही रहेगा और ए का मान क्या है माइनस फोर, तो ये हो जाएगा माइनस फोर ए और आई का मान वन है तो प्लस बी हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो बहुत इजी है, बराबर में जीरो है तो बराबर में जीरो कर लो, अच्छा रहेगा। ठीक है, इसमें कुछ था ही नहीं, बस आपको इसका मान निकालना था, निकालने के बाद इसके बराबर जीरो रख कर कंपेयर कर देना था, ये बी का मान निकालना था, हो गया। तो बहुत ईजी है, बस आपको देखने में लगता है कठिन है। ठीक है, तो चलो अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखते हैं।